Hello friends, I am Harish Dembla from Accurate Fortune Astrology. दोस्तों, Medical Astrology में थोड़ा आगे और बढ़ते हैं और देखते हैं कि शनि देव किन किन बीमारियों को इंसान को दे देते हैं या शनि देव का संबंध किन किन बीमारियों से है। हालाँकि शनि देव की ब्लेसिंग्स बहुत हैं, लेकिन अगर किसी के चार्ट में शनि देव एफ्लिक्ट कर जाएँ या खराब तरीके से बैठ जाएँ या किसी एनिमी प्लैनेट्स के साथ बैठ जाएँ तो किस तरह की प्रॉब्लम्स हमें दे सकते हैं। देखिए दोस्तों, Saturn के बारे में एक चीज जानना बहुत जरूरी है कि Saturn अगर आपके चार्ट में मारक प्लैनेट है और एग्जॉल्ट होकर बैठा हुआ है किसी बीमारी के घर में, तो ये फिर किसी बड़ी बीमारी को भी अंजाम दे देता है। Saturn की बीमारियों को डिस्कस करें तो एंडलेस बीमारियाँ हैं। Saturn जो कारका है बेसिकली हमारी लेग्स का कारक है और अर्थराइटिस जैसी बीमारी, बोन्स का टूटना एक्सीडेंट्स में शनिदेव से रिलेशन है इसका, और शनिदेव से हमारे कोलेस्ट्रॉल बॉडी में और लंग्स में हमारे टीबी जैसी बीमारी, इवन कैंसर की बीमारी में भी शनि का बहुत बड़ा रोल है। शनि और राहु जैसे प्लैनेट्स का ही रोल है। और किसी भी चीज में सिस्ट को पैदा कर देना, ड्राइनेस को पैदा कर देना, सब्सटेंस को ड्राई बना देना, ये शनिदेव का काम है। शनिदेव जब भी कोई बीमारी देते हैं तो लंबी बीमारी देते हैं और उसमें आदमी को पीड़ा सहनी पड़ती है, दर्द सहना पड़ता है। <clears throat> हमारे नीज को शनिदेव रिप्रेजेंट करते हैं। आपको पता ही है कि टांगों का दर्द या घुटनों का दर्द इंसान को लंबे टाइम तक पेनफुल रहता है और इंसान को ये दर्द लंबे सालों तक सहना पड़ता है। शनि जब भी मैलेफिक अवस्था में होते हैं तो सबसे पहले हमारे पैरों को यानी कि हमारे हड्डियों को ही खराब करते हैं। अर्थराइटिस जैसी बीमारी शनिदेव। इवन शनिदेव अगर बहुत ही खराब हो किसी के चार्ट में तो ब्लाइंडनेस तक भी, क्योंकि अंधेरे के मालिक हैं शनिदेव, और शनिदेव किसी को कर्ज करना चाहें तो ब्लाइंडनेस तक भी दे देते हैं। और शनिदेव से और भी बहुत बीमारियाँ हैं जो हम आपको डिफरेंट प्लैनेट्स के साथ बैठ के शनिदेव दे सकते हैं, वो हम आपको बताएँगे। देखिए, सबसे पहले शनिदेव ने अगर आपको हड्डियों की प्रॉब्लम देनी हो तो शनि देव जो है सूर्य को अफेक्ट करते हैं और आपकी बॉडी में विटामिन डी की डेफिशिएंसी कर देते हैं और फिर आपको हड्डियों से रिलेटेड दर्द या प्रॉब्लम्स शुरू हो जाती हैं।
तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी जब भी सूर्य या तो बहुत कमज़ोर हो या फिर शनि देव के प्रभाव में अगर सूर्य देव आ जाए तो हड्डियों से रिलेटेड बीमारी दे देते हैं। अगर सूर्य और शनि सातवें या आठवें घर में बैठ जाएँ तो बैकबोन से रिलेटेड प्रॉब्लम दे देते हैं। अगर इसमें सूर्य कमज़ोर हो गया, नीच का हो गया, या शनि के पूरे प्रभाव में हो गया, या शनि के साथ क्लोजली कंजंक्ट हो गया, तो ये हमारी बैकबोन में प्रॉब्लम ज़रूर दे देंगे। शनि अगर सूर्य के साथ दूसरे घर में आ जाएँ या बारहवें घर में आ जाएँ तो हमें आई से रिलेटेड प्रॉब्लम भी शनिदेव दे देते हैं। और शनि अगर नीच के बैठ जाएँ, बीमारी के घर में बैठ जाएँ तो अर्थराइटिस जैसी बीमारी दे देते हैं। शनिदेव का चंद्र के साथ चौथे घर में बैठने का मतलब आपको टीबी का डर रहेगा। चौथे घर में या छठे घर में चंद्र के साथ अगर शनिदेव बहुत ही क्लोज कंजंक्ट होकर बैठ जाएँ और इसमें राहु या केतु का भी प्रभाव आ जाए, या राहु और केतु में से कोई एक प्लैनेट इनके साथ बैठ जाए, दूसरे की दृष्टि ऑटोमेटिकली आ जाए, तो भी हमें कहीं ना कहीं चेस्ट में टीबी की प्रॉब्लम दे देते हैं। चौथे घर में अगर शनिदेव चंद्र के घर में बैठ जाएँ तो हमें आ, आ, हमें कोलेस्ट्रॉल जैसी बीमारी दे देते हैं हमारे, और उसमें कहीं मंगल भी अगर वीक हो जाए तो ब्लड में कोलेस्ट्रॉल दे देते हैं। शनिदेव अगर तीन नंबर राशि में बैठ जाएँ या तीसरे घर में बैठ जाएँ और वहां पर तीसरे घर में अगर चंद्र की राशि पड़ी हो <clears throat> तो हमारे गले में थायराइड जैसी प्रॉब्लम दे देते हैं। शनिदेव अगर आठवें घर में बैठ जाएं, नीच के बैठ जाएं आठवें घर में, या किसी गलत एनिमी साइन में बैठ जाएं तो यूरिन ट्रैक्ट सिस्टम में दिक्कत दे देते हैं और यूरिन इन्फेक्शन की या प्रोस्टेट रिलेटेड प्रॉब्लम जेंट्स के चार्ट्स में ज़्यादा मिलती है। और अगर ये शनिदेव लेडीज़ के चार्ट में इस प्लेसमेंट में आ जाएं तो लेडीज़ की ओवरी या यूट्रस में सिस्ट पैदा कर देते हैं, लेकिन उसमें शुक्र का भी खराब होना बहुत ज़रूरी है। शुक्र नीच का हो या फिर शुक्र किसी गलत घर में पड़ा हो, बीमारी के घर में, तो शनिदेव यहाँ पर कहीं ना कहीं ओवरी में सिस्ट पैदा कर देते हैं। हमारे जो गाल ब्लैडर में स्टोन या हमारी किडनी में स्टोन्स वगैरह होते हैं, वो भी शनि की एट्थ हाउस की प्लेसमेंट से हमें मिलती हैं। यहाँ जो भी हमने आपको ये प्लेसमेंट्स बताई हैं, इसमें शनि अफ्लिक्टेड होना चाहिए, शनि के साथ राहु या केतु की कंजंक्शन होनी चाहिए, या शनि नीच का होना चाहिए, या सूर्य के साथ या चंद्र के साथ या मंगल के साथ कंजंक्ट होना चाहिए, तब इस तरह की प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। अकेले अगर शनि बैठा हुआ है तो उसमें बचाव रहता है, because Shani जो है सूर्य, चंद्र और मंगल का बिटर एनिमी प्लैनेट है। जब भी इनकी राशियों में बैठ जाए या इनके साथ बैठ जाए या इनके नक्षत्र में बैठ जाए तो कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स मिलती हैं। शनिदेव साइकोलॉजी की प्रॉब्लम हमारी जो है मेंटल साइकोलॉजी की प्रॉब्लम में भी अहम रोल प्ले करते हैं। अगर शनिदेव चंद्र के साथ बैठ जाएँ और दो तीन और प्लैनेट्स चंद्र के नक्षत्र में बैठ जाएँ या चंद्र के साथ कंजंक्ट होकर बैठ जाएँ तो हम मेंटली साइकोलॉजिकली बड़े weak हो जाएँगे और डिप्रेशन जैसी बीमारी का शिकार हमें होना पड़ेगा। सुसाइडल थॉट्स भी शनि देते हैं। शनि जब चंद्र के साथ बैठ जाते हैं तो इंसान अपने आप को ओवरबर्डन फील करता है, रिस्ट्रिक्टेड फील करता है। वो समझता है कि मैं, मेरी ज़िंदगी में कुछ नहीं रहा, मैं अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर पाता, और वो एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी में दब के कहीं ना कहीं सुसाइडल टेंडेंसीज को जन्म दे देता है। केतु भी अगर शनि के साथ बैठ जाए तो केतु एंग्जाइटी देता है और शनि ओवरबर्डन यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं, ओवर रिस्पॉन्सिबिलिटी दे देते हैं, तो आदमी एंग्जाइटी और रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बीच में पिस जाता है और उसे कहीं ना कहीं मेंटली स्ट्रेस में से निकलना पड़ता है। और ये वाली कंजंक्शन अगर चंद्र के साथ हो जाए और चंद्र नीच का आ जाए आठ नंबर राशि में और तीन डिग्री के आसपास आ जाए तो फिर ये प्रिडिक्शंस डेफिनेट आदमी को बियर करनी पड़ती हैं। शनि अगर पाँचवें घर में बैठ जाए तो हमारे पेट में कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम दे देता है, क्योंकि शनि शनि का नेचर है वो हमारी चीज़ों को ड्राई कर देता है, हमारी चीज़ों को एक सिस्ट की फॉर्म में डेवलप कर देता है। और पांचवा घर हमारे पेट का है, पेट में कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम भी शनिदेव दे देते हैं। शनि के साथ कुछ और मैलेफिक प्लैनेट की कंजंक्शन, चार पाँच प्लैनेट की कंजंक्शन अगर खराब तरीके से चौथे घर में बैठ जाए तो पेट में कई तरह की सिस्ट पैदा होने का भी डर रहता है। शनि वैराग्य का कारक है और कभी-कभी इंसान का जो मन है इस दुनिया से उठा देता है, और मन का कारक चंद्र है, तो चंद्र और शनि का मेल इसलिए विष योग बनाता है। चंद्र के साथ अगर शनि बैठ जाए तो आदमी को चिड़चिड़ा बना देता है, आदमी को कंप्लेंटफुल बना देता है, आदमी को लाइफ में कुछ भी मिल जाए लेकिन आदमी की मन में चिंताएँ बनी रहती हैं। शनि के साथ मंगल का बैठना ब्लड में प्रॉब्लम्स दे देता है। शनि के साथ चंद्र का बैठना हमारी बॉडी में वाटर लेवल को इम्बैलेंस कर देता है। शनि के साथ सूर्य का बैठना हमारी बोन्स में दिक्कत दे देता है।
शनि के साथ अगर केतु बैठ जाए या राहु बैठ जाए, हालाँकि ये शनि के मित्र प्लैनेट हैं, फिर भी एक सीरियस बीमारियों को जन्म दे देते हैं। इसकी कंजंक्शन क्लोज हो तभी हमें परिणाम मिलते हैं। तीन डिग्री से नीचे नीचे अगर शनि और केतु किसी बीमारी के घर में बैठ जाए तो ये फिर हमें कुछ ना कुछ आ, कुछ ना कुछ सीरियस टाइप की बीमारियाँ भी दे देते हैं। तो दोस्तों, शनि एक जीव कारक प्लानेट नहीं है, अजीव कारक प्लानेट है। मटेरियलिस्टिक हैप्पीनेस में, कारोबार में, बिजनेस में शनि अगर ब्लेस करे तो इंसान को करोड़ों रुपए, अरबों रुपए में ले जा सकता है। लेकिन अगर ये शरीर को कष्ट देने पे आ जाए तो इंसान की जिंदगी के लंबे साल कष्ट में निकलते हैं और उसे हेल्थ से रिलेटेड कि कोई भी प्रॉब्लम दे सकता है। और इसलिए ही शनिदेव को हमारे कर्मों की सजा देने का देवता भी माना जाता है। तो दोस्तों, ये थी छोटी सी डिस्कशन शनिदेव के बारे में। उम्मीद है आपने अच्छी तरह से समझ ली होगी। अगर शनिदेव से रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम्स हैं तो फिर आपको कहीं ना कहीं शनिदेव की पूजा करनी चाहिए, शनिदेव के मंदिर जाना चाहिए, शनिदेव पे तेल चढ़ाना चाहिए, पीपल के पेड़ पे आपको पानी देना चाहिए और वहाँ के देवी देवताओं से ब्लेसिंग्स के लिए आपको प्रार्थनाएँ करनी चाहिए। शनिवार को काली चीज़ों का दान करना चाहिए, शनिवार को अन्न का दान करना, यानी कि काली दाल, दालें जो भी काले रंग की वस्तुएँ हों उसका दान करना चाहिए। और शनि अगर आप चींटियों की सेवा कर सकते हैं या या कौवों की सेवा कर सकते हैं तो शनिदेव इससे भी काफ़ी प्रसन्न होते हैं। शनिवार को काले तिल और चीनी को मिक्स करके चींटियों को डालना चाहिए किसी पेड़ के नीचे, या कौवों को मीठी रोटी खिलानी चाहिए शनिवार को। या फिर काली वस्तुओं का, खाने पीने की काली वस्तुओं का दान जितना आप करेंगे उतनी आपकी लाइफ में शनिदेव की ब्लेसिंग्स आएंगी और उनकी जो बुरे प्रभाव हैं वो कम हो जाएंगे। दोस्तों, thank you very much for watching this video patiently. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिए और भी इस तरह की वीडियोस को देखने का आपको मौका मिलेगा। And will see you tomorrow with some another planets and its effects. Take care of yourself and your family. Have a nice time. Goodbye.